सो हाई गाइस मैं आज के video में मैं आपके साथ शेयर करूँगा न्यू micro niche topic के बारे में और यहाँ पे मैं आपको बताऊँगा किस तरीके से आप अपनी blogging करियर को तेज़ी से बूस्ट कर सकते हो। बहुत ही कम मेहनत में, बहुत ही कम समय में आप उसे बूस्ट कर सकते हो। बहुत सारे लोग जो है कि यहाँ पे गलत niche सेलेक्ट करने की वजह से जो है कि उनका जो है कि blogging करियर में जो है कि दी एंड हो जाता है। और ज़्यादा समय तक वो नहीं टिक पाते हैं। तो यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है कि जब भी हम जो कि blogging करना चाहते हैं, जब भी हम अपनी वेबसाइट बनाना चाहते हैं तो उसमें ज़रूरी होता है कि एक यूनिक डोमेन हम सिलेक्ट करें। प्लस अगर साथ साथ अगर हम बात करें तो एक अच्छी Hosting को सिलेक्ट करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। उसके बाद अगर हम बात करें तो जो थर्ड इंपॉर्टेंट यहाँ पे क्वेश्चन मुझसे पूछा जाता है जो सबसे ज़्यादा, वो micro niche topic को लेकर पूछा जाता है कि हम किस micro niche topic को हम टारगेट करें। तो यहाँ पे क्योंकि अगर आप गलत micro niche topic को टारगेट करते हो तो यहाँ पे आपको traffic नहीं मिलती है। Traffic बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जैसे कि मैं यहाँ पे दिखाने की कोशिश करूँगा तो यहाँ पे बहुत सारे लोग जो है कि अलग अलग वेबसाइटों पे काम कर रहे हैं। इसमें अगर traffic ही ना आए तो गूगल एडसेंस अगर अप्रूव्ड भी है तो भी आपको कोई बेनिफिट नहीं देखने को मिलता है। तो यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट होता है कि आप जो है कि कुछ अच्छी तरीके से यूनिकनेस आप दिखाओ और एक अच्छी micro niche topic पे काम करो। तो यहाँ पे इस video में मैं आपको यही बताऊँगा कि किस तरीके से आप जो है कि एक अच्छी micro niche topic पे काम कर सकते हो और कैसे जो है कि ज़्यादा से ज़्यादा जो है कि traffic गेन कर सकते हो। प्लस साथ साथ यहाँ पे मैं आपको ये भी बताऊँगा कि एडसेंस में कितना बड़ा इंपैक्ट पड़ता है आपके micro niche topic को लेके। तो यहाँ पे इस video को स्टार्ट करते हैं और यहाँ पे इसके बारे में हम जानेंगे कि कैसे आप जो है कि अगर एक अच्छा micro niche topic सेलेक्ट कर लेते हो तो उसमें कितना बेहतरीन रिजल्ट आपको मिलता है, जो कि लाइव प्रूफ के साथ में हम बात करने वाले हैं। सिंपली मैं जो है कि यहाँ पे डैशबोर्ड पे मैं आपको लेके आ जाता हूँ और डैशबोर्ड के अंदर आप देखोगे तो यहाँ पे ये एप्लीकेशन, जैसे कि मैंने यहाँ पे सर्च किया न्यू ऐप्स, न्यू ऐप्स का मीनिंग यहाँ पे ये कि जैसे मैंने इसे सर्च किया तो यहाँ पे देखिए ये बंदा बता रहा है कि at new apps you should know, मतलब यहाँ पे इन्होंने रिव्यू किया है, जो कि मैंने प्रीवियस video में आपको बताया था कि एप्लीकेशन के ऊपर काम करिएगा, ठीक है। एप्लीकेशन के ऊपर अगर आप काम करोगे तो एक अच्छा रिस्पॉन्स, एक अच्छा जो है कि ऑडियंस देखने को मिलती है। लेकिन कई बार जो है कि ऑडियंस जो है कि यहाँ पे मुझे कुछ लोग कमेंट कर रहे हैं कि एक्चुअल में ऐप्स डेड पड़ चुके हैं, ऐप्स पे रिव्यू करना मतलब यार बैन हो जाएगा, ये वो, बहुत सारे क्वेश्चन, बहुत सारे माइंड में डाउट्स चल रहे हैं। तो उसको देखते हुए यहाँ पे इस video में मैंने फिर से ये सेकंड video लाया और यहाँ पे देखोगे इसकी मैं traffic दिखाता हूँ। ये जो है ना, आप देखो यहाँ पे मैंने इसको ओपन किया है, यहाँ पे इस वेबसाइट का नाम देख लो, फिर से मैं इसे ओपन कर लेता हूँ, नहीं तो आप लोग को लगेगा यार डाउट कर रहा है या कोई स्पैम वगैरह कर रहा है। तो फिर से मैंने इसे ओपन कर लिया। जब मैं इसे फिर से ओपन करता हूँ तो यहाँ पे देखो ये कोई बहुत बड़ी वेबसाइट नहीं है, लेकिन यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि धीरे-धीरे कौन सी वेबसाइट अगर आप उसके ऊपर काम करने लगते हो ना, रिव्यू करने लगते हो, तो एक बड़ी वेबसाइट में कन्वर्ट हो जाती है। उसी तरीके से हम बात करें तो ये भी एक बड़ी वेबसाइट में कन्वर्ट हो चुकी है। और यहाँ पे इसकी रिव्यू आप देखोगे ना तो कितना अच्छे तरीके से इन्होंने रिव्यू किया है। पोस्ट इंपॉर्टेंट होते हैं, कंटेंट इंपॉर्टेंट होते हैं, किस तरह के कंटेंट आप लिखते हो। बहुत सारे लोग जो है कि ना कंटेंट अच्छे तरीके से नहीं लिखते हैं। और यहाँ पे जैसे कि मैंने video में दिखाया, आप देख रहे हो कितना अच्छे तरह से कंटेंट यहाँ पे लिखा गया है। मैं आपको फिर से दिखाता हूँ। तो यहाँ पे देखिए ये जो कंटेंट है ना, यहाँ पे बहुत ही प्रॉपर तरीके से यहाँ पे लिखा गया, मतलब एक बेहतरीन फॉर्मेट में बेहतरीन तरीके से इमेजेस को बार बार यूज़ किया गया है और एक अच्छी क्वालिटी के इमेजेस को यहाँ पे यूज़ किया गया है। तो ये इंपॉर्टेंट है, अगर आप जो है कि अपनी blogging करियर में आगे बढ़ना चाहते हो, एक सही तरीके से सटीक blogging करना चाहते हो, तो इंपॉर्टेंट है कि आप इसके अंदर इमेजेस को भी उतना ही आप इंपॉर्टेंस दो जितना कि आप अपने कंटेंट को देते हो। कंटेंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि हम कंटेंट में क्या क्या कुछ लिख रहे हैं, ये भी इंपॉर्टेंट। देख सकते हो यहाँ पे यहाँ पे फाइल शेयरिंग के बारे में बताई गई है, आठ ऐसी जो है कि एप्लीकेशन के बारे में बताई गई है, ओपरा टच के बारे में बताया गया है, और भी आप देखोगे तो कई सारी एप्लीकेशन के बारे में यहाँ पे बताई गई है। लेकिन इनकी फॉर्मेटिंग मुझे काफ़ी अच्छी लग रही है, आर्टिकल का लिखने का तरीका बहुत ही अच्छा लग रहा है, प्लस इसमें बैकलिंक्स वगैरह छोड़ा गया है। तो सवाल यहाँ पे यह है कि आपको ये डाउट लगेगा कि यहाँ पे यार ऐप्स के बारे में रिव्यू, ये भी ऐप्स के बारे में ही रिव्यू किए हैं, लेकिन इनकी traffic मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ तो जब आप देखोगे तो इस वेबसाइट का, जो कि मैंने प्रीवियस video में आपको बताया कि आपको एप्लीकेशन रिव्यू करनी चाहिए, तो इस एप्लीकेशन का आप देखोगे कितना ज़बरदस्त traffic है, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हो। एवरी मंथ जो है ना, ये जो है कि लाखों की traffic गेन कर रहे हैं, एवरी मंथ लाखों की traffic जो है कि यहाँ पे इनको देखने को मिल रही है। अगर हम बात करें तो लोग बोलते हैं यार सर्चेबल बनता है या फिर नहीं बनता है, तो देख लो भाई आपके सामने है, यहाँ पे देखो सर्चेबल ये बनता है, ये बहुत अधिक सर्चेबल बनता है क्योंकि लोगों को नीड है, इन एप्लीकेशन के बारे में नीड है। देख सकते हो यहाँ पे कुछ डायरेक्ट है और यहाँ पे कुछ जो है कि थर्टी फोर परसेंट यहाँ पे सर्चेबल बनी है, तो थर्टी फोर परसेंट सर्चेबल बनी है, इसका मतलब ये है कि ये सर्चेबल बन रहा है। अब डायरेक्ट वाले बंदे क्यों यहाँ पे आ रहे हैं मैं आपको वो भी बताता हूँ। अगर मैं किसी और वेबसाइट को लेके चलूँ, बहुत सारे लोग ये डाउट करेंगे यार वहाँ पे तो थर्टी फोर परसेंट, चलो दो, दूसरी वेबसाइट विजिट कर लेते हैं, क्योंकि ऐसी बहुत सारी वेबसाइट है, बहुत सारी वेबसाइटों के ऊपर जो है कि एप्लीकेशन की रिव्यू की जा रही है और ऐप्स की रिव्यू इसलिए की जा रही है क्योंकि एप्लीकेशन में काफ़ी सारे एंड्रॉयड यूज़र हैं, बहुत सारे एंड्रॉयड यूज़र काम कर रहे हैं और जो है कि एप्लीकेशन को ढूंढ रहे हैं। अब यहाँ पर अगर मैं दिखाने की कोशिश करूँ तो देखो यहाँ पे सर्चेस देखो सिक्सटी एट परसेंट है, ठीक है। तो ये डिपेंड करता है कि किस टाइप के कंटेंट पे कैसे आप लिखते हो, कौन सा आर्टिकल आपका रैंक करता है, किस तरीके से आप रैंक कराते हो, और इसके ऊपर जो एड रेवेन्यू आपको मिलते हैं ना वो मतलब यार मैं आपको बता दूं ऑसम होते हैं, बहुत ही अच्छा सीपीसी देखने को मिलता है। चार डॉलर, पाँच डॉलर, दस डॉलर, बीस डॉलर, पच्चीस डॉलर, कोई इसमें लिमिट नहीं है, क्योंकि यहाँ पे ये एक डिजिटली प्रोडक्ट है। अगर हम बात करें डिजिटली ऐप्स हैं और डिजिटली ऐप्स में आपको तरह तरह के एप्लीकेशन यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। तो ये आपको याद रखना है कि अगर आप चाहो तो इनकी रिव्यू कर सकते हो, लेकिन डाउनलोडिंग का लिंक आपको कभी नहीं देना। अगर आप डाउनलोडिंग का लिंक देते हो या फिर डाउनलोड बोलते हो भाई आप ये बता रहे हो कि इस एप्लीकेशन यहाँ से डाउनलोड कर लो, क्रैक वर्जन डाउनलोड कर लो, ये डाउनलोड कर लो, वो डाउनलोड कर लो, तो इसमें आपकी साइट को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आएगी और बहुत ज़्यादा इशू आएगा। रिव्यू करके छोड़ दो। मैं यहाँ पे आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ, कोई भी डाउनलोड लिंक यहाँ पे नहीं दी गई है, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ कोई भी कहीं पे भी आपको डाउनलोड लिंक नहीं दिया गया, कहीं पे भी देख सकते हो। देखते हो यहाँ पे क्या दिया गया है, यहाँ पे get it on Google Play. तो गूगल प्ले का अगर आप देते हो तो ये डाउनलोड लिंक नहीं कहलाएगा, ठीक है। ये गूगल प्ले पे रिडायरेक्ट होगा और गूगल प्ले का जो ऑफिशियल है, जो कि जहाँ से इनलीगल नहीं माना जाता है, स्पैम नहीं माना जाता है, जो कि लीगल माना जाता है। तो यहाँ से लोग जो है कि इसे डाउनलोड करते हैं तो कोई इशू नहीं होगा। आप गूगल प्ले स्टोर का दे सकते हो, लेकिन खुद पर्सनली अगर हम बात करें किसी वेबसाइट से क्रैक वर्जन वाला या फिर किसी वेबसाइट से डाउनलोडिंग का लेंगे या फिर डाउनलोड नाउ का, ये सब बटन आपको नहीं देना है, बल्कि उसे गूगल प्ले स्टोर पे अगर एप्लीकेशन अवेलेबल है गूगल प्ले स्टोर पे तो उसे रिडायरेक्ट कर देना, गूगल एडसेंस सेफ रहेगा और बहुत ही अच्छा आप अर्निंग, बहुत ही अच्छा रेवेन्यू आप जनरेट कर सकते हो। सो I hope जो video आपको पसंद आएगी। हम मिलेंगे नेक्स्ट में बात करेंगे और टिप्स एंड ट्रिक्स के बारे में। तब तक के लिए thanks for watching, bye bye.